हाई केड्स आज मैं आपको नेट प्रॉफिट रिशो के बारे में बताऊंगा कि नेट प्रॉफिट रिशो क्या होता है तो पहले सवाल देख लेते हैं फिर हम सवाल की तरफ आते हैं बहुत इंपोर्टेंट सवाल है यह अब थोड़ी मिट जुड़े रहे तो आपको यह रखा है यानि सुबह स्टार्टिंग में पहले तारीक को बीज अरका माल था पर्चेज़ पूरे साल में 30 की खरीदा रहें की क्लोजिंग इंवेंट्री क्लोजिंग इंवेंट्री 10,000 रुपय और ओप्रेटिंग एक्स्मेंस तीन अजार रुपय तो अब पर नेटेट काप फार्मूला यह नेट पॉफिट का फार्मूला ये पांगी मैंस करो आएग करेंगे दर्ड को इनदर 50,000 जा रुपई आज से कॉस्ट विड्स obt ओर चाएगा तो कpak cost of goods sold कैसे निकलती है opening new entry play at purchases less closing inventory cost of goods sold starting में पहली तारीक को 20 जर का माल था साल में जैन्वरी की पहली तारीक को पूरे साल में 30 जर की खरी तारीकी और 10 जर की closing inventory है तो 50 जर का माल था 10 जर की closing inventory तो 40 जर का माल cost of goods sold हो गया अब 40 जर का माल सब्सक्राइब तो 50,000 का बीचा है 50 जर चाली कैसे 40 जर माइनस करें की तो 10 जर gross profit अजाएगा अब gross profit में से कारोबर चलाने के बेशस्वार खर्चें भी होते हैं कारोबर चलाने के लिए rent rent होता है salaries होती है बेशस्वार खर्चे होते हैं तो इसको operating expense minus कर देंगे 10,000 में से 3,000 minus कर देंगे तो net profit आजाएगा 7,000 रुपए तो net profit कैसे निकलता है ये निकलना सिका दिया आपको अब formula net profit आ चुका है फार्मूले का net profit ratio का formula net profit divided by net sales multiply by 100 तो net profit आपके पस कितना है 7,000 और sales तो given नहीं है आपके पास net profit आपके पास कितनी है 7,000 रुपए देखें ये रहा 7,000 रुपए और net sales आपके पस given है 50,000 रुपए net sales 50,000 रुपए तो net profit उपपर रखा net sales नीचे रखा multiply 100 किया तो 14% मुनाफिका rate आ गया net profit rate 14% आ चुका है तो ये net profit ratio आ गया तीक है अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो subscribe करें like करें share करें और bell icon पे click जरूर करें ताकि आपको नए notification और नए videos मिलती रहें टेक के good bye